हाँ भैया, तो क्या चल रहा है आजकल? मैं हूँ आपका favourite YouTuber
The superstar Deepak Kalal.
जब से हमारे गेम के अंदर pekka का नया लेवल और सीज बैरक का नया लेवल आया है, pekka बहुत पावरफुल हो गया है। और आज हम लोग भाई साहब यूज करने वाले हैं टाउन हॉल 16 के ऊपर 8 pekka. भाई इसी बात पे सब्सक्राइब ठोक दो, हम लोग pekka के साथ एनिमी बेस को ठोकेंगे। तो भाई साहब हमारी यहाँ पे मैच लगी हुई है अनाओ या पबी क्लैन के साथ। नंबर 1 2 3 4 5 6 सारे उड़ा दिए दोस्तों। अभी हमारे लिए नंबर 7 का बेस बचता है। ये देखो गाइज, इस वाले बेस के ऊपर 8 pekka के साथ अटैक करेंगे। बहुत सिंपल प्लान रहने वाला है इस बेस के ऊपर। स्टार्टिंग में हम लोग क्या करेंगे, हमारे बुड्ढे के साथ ना यहाँ पे रेज्ड बुड्ढे के साथ चार्ज करेंगे, रेज जेम इस्तेमाल करेंगे, पीछे से सारे के सारे हीलर्स आएंगे। बुड्ढा क्या करेगा, ये सारा क्लीन अप यहाँ पे करते रहेगा। उसके बाद सिंपली अपने को ये डाउन करके ये डाउन करके टाउन हॉल के लिए डाल देना है स्निकी गॉब्लिन्स ढेर सारे, और इनविजिबिलिटी स्पेल डाल के टाउन हॉल को निकाल लेना है। और 8 PEKKA's हम लोग कैसे इस्तेमाल करने वाले, 4 PEKKA's हमारी आर्मी के अंदर, 2 PEKKA's सीज बैरक के और 2 PEKKA's सीसी के, टोटल 8 PEKKA's। तो हम लोग क्या करेंगे, टाउन हॉल डाउन होते ही हम लोग हमारे सारे के सारे PEKKA's यहाँ से अंदर की साइड पे डिप्लॉय करेंगे। हमारे किंग और क्वीन को भी अंदर की साइड पे डिप्लॉय करेंगे। जंप स्पेल्स आएंगे, यहाँ पे एक जंप आएगा और यहाँ पे एक जंप आएगा। उसके बाद हमारी जो सीज बैरक है वो यहाँ पे आएगी। सीज बैरक के अंदर से 2 PEKKA's निकलेंगे, सीज बैरक फटने के बाद वापस 2 PEKKA's निकलेंगे और हमारी रॉयल चैंपियन यहाँ से आएगी। तो रॉयल चैंपियन ऐसे रॉयल चैंपियन का रास्ता रहेगा। और कोर में दोस्तों इतना जो कोर है ये सारा कोर हमारे PEKKA's निकालेंगे और हमारे हीरोज निकालेंगे। ये प्लान रहने वाला है। आर्मी के अंदर हम लोगों ने हमारे 4 PEKKA's, सीसी के अंदर 2 PEKKA's और मैक्स लेवल का सीज बैरक है लेवल 5 का सीसी के अंदर। जो लेवल 5 का सीज बैरक है उसके अंदर से 2 PEKKA's फ्री में हमको मिलते हैं। तो टोटल ऐसे 8 PEKKA's हो जाएंगे हमारे। तो स्टार्टिंग में हम लोगों को हमारे बुढ़े के साथ यहाँ से क्लीन अप कर लेना है और फनल भी बना लेना है। यहाँ पे अपने को स्नीकी गॉब्लिन्स के साथ ये डाउन करके टाउन हॉल निकाल लेना है, ठीक है। चलो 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 भाई साहब, वॉल ब्रेक हो गया। पॉइजन स्पेल टावर ने पॉइजन भी फेंक दिया, अच्छी बात है हमारे लिए। अरे यार ये गलत चला गया। चलो ये अच्छी बात है कि यार बुढ़े को ये स्केलेटन्स डिस्ट्रैक्टेड रख रहे हैं, अच्छी बात है हमारे लिए। ओके चलो कुछ नहीं निकला। डालेंगे अभी यहाँ से हम लोग ढेर सारे स्निकी गॉब्लिन्स और एक इनविजिबिलिटी स्पेल। चलो टाउन हॉल यहाँ से अपने को मिल जाएगा। उसके बाद एसबी आएगा यहाँ पे। Nice, PEKKA's, king, queen, apprentice, warden, सारी चीजें आ जाएंगी यहाँ पे, ठीक है। चलो जंप स्पेल भी आएगा यहाँ पे। ओके रॉयल चैंपियन। चलो भाई बुड्ढे की एबिलिटी दे दी, पॉइजन भी डाल दिया, वेरी नाइस जॉब। बस ये pekka जिंदा रहे। क्या लगता है गाइस कितने PEKKA's जिंदा रहेंगे टाउन हॉल 16 के ऊपर? pekka यूज करने लायक है या आर्मी?
Okay come on come on come on man. चलो आइस गोलम फटके मस्त फ्रीज हुआ है गाइस, कुछ भी बोलो। चलो भाई ये फ्रीज ने अच्छा काम किया है यहाँ पे। ओके नाइस, रॉयल चैंपियन अच्छा काम कर रही है भाई। 2 रेज बच चुके हैं अभी भी हमारे पास भाई, 2 रेज स्पेल्स बचे भाई, ये हद ही हो गई। PEKKA's भी है काफी सारे बेस के अंदर, टाइम भी बचा हुआ है। I think निपट जाएगा ये वाला बेस। रॉयल चैंपियन के पास यार अभी भी हेल्थ फुल है और एबिलिटी भी पड़ी है और लोमड़ी भी जिंदा है, ये हमारे लिए काफी अच्छी बात है। चलो चलो चलो, वेरी नाइस। ओके तो भाई यहाँ पे 2 PEKKA's हमारे जिंदा है, ये सीसी के 2 PEKKA's है। और यहाँ पे कितने हैं? यहाँ पे 3 PEKKA's है। तो भाई 8 में से 5 PEKKA's अभी भी जिंदा बच चुके हैं और 2 रेड्स पहले हमारे पास बच चुकी है दोस्तों। भाई pekka ने तो यार फाड़ के रख दिया भाई इस बेस का। ये देख लो भाई, पॉम पॉम 2 हम लोगों ने स्वैंक कर दिए पॉम पॉम स्टाइल में। 2 PEKKA's तो भाई वॉल फोड़ने में टाइम चला गया और ये 3 PEKKA's तो काफ़ी स्लो है। चलो ये निपट चुका है गाइज हमारा बेस मास pekka के साथ। वापस चलेंगे सेम आर्मी के साथ। ओके दोस्तों 21 अटैक्स के अंदर 48 स्टार हो चुके हैं, नंबर 7 उड़ा दिया, नंबर 8 की बारी है। ये भी अच्छा बेस है, यहाँ पे भी मास pekka करेंगे। तो यहाँ पे भी सिंपल प्लान रहेगा। यहाँ पे स्टार्टिंग में हम लोग हमारे बुड्ढे के साथ, रेज्ड बुड्ढे के साथ चार्ज चालू करेंगे। यहाँ पे स्निकी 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 डाल के टाउन हॉल के ऊपर स्निकी लेके जाके एक इनविजिबिलिटी डाल के टाउन हॉल को खत्म कर डालेंगे। बुड्ढे के साथ ये वाली वैल्यू निकालेंगे इतनी सारी। उसके बाद यहाँ पे हम लोग हमारी आर्मी के अंदर 2 रूट राइडर का इंक्लूजन करेंगे। 2 रूट राइडर, 8 PEKKA's तो रहेंगे ही रहेंगे भाई आर्मी के अंदर। रूट राइडर भी 2 ऐड करेंगे, जिससे कि क्योंकि यहाँ पे ना अपन लाइटनिंग इस्तेमाल करने वाले हैं, लाइटनिंग के साथ ये डाउन करेंगे और ये दोनों चीज़ें डाउन करेंगे। लाइटनिंग के साथ ये पूरा एरिया डाउन हो जाएगा यहाँ से। उसके बाद बुड्ढे के साथ ये डाउन हो जाएगा और रूट राइडर्स हेल्प करेंगे हम लोगों को वॉल तोड़ने में। तो यहाँ से 2 रूट राइडर के साथ 4 PEKKA's, king queen apprentice warden, बुड्ढा भी जाएगा उन्हीं के साथ। और उसके बाद यहाँ पे सीज बैरक आएगी अपनी, जिसके अंदर से 2 pekka स्टार्टिंग में निकलेंगे, 2 pekka लास्ट में निकलेंगे और उसी के साथ रॉयल चैंपियन। रॉयल चैंपियन का पाथ ऐसा रहेगा इस वाले बेस के ऊपर और हमारे मेन आर्मी का पाथ ऐसा रहेगा इस बेस के ऊपर। That's it. ये सिंपल सा प्लान रहने वाला है मास pekka के साथ। ओके दोस्तों, यहाँ पे भी 22 स्निकी गॉब्लिन, 6 PEKKA's और एसबी के 2 PEKKA's और लाइटनिंग भी। Let's go. एक ही रेड स्पेल हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं इस बेस के ऊपर, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी रेज्ड बुढ़ा जो इस्तेमाल कर रहे हैं इस बेस के ऊपर। चलो अब स्टार्टिंग में अपने को टेक डाउन कर लेना है ये स्टोरेजेस, उसके बाद टाउन हॉल निकलेगा। Come on come on come on, very nice. अभी ये भी तो निकालना है अपने को।
चलो भाई परफेक्ट, मिल गया सारा वैल्यू मिल गया। और चलो स्केलेटन आके अच्छा काम हो गया हमारे लिए। ओके यहाँ से एक स्निकी गॉब्लिन टेस्टिंग के लिए। चलो कुछ नहीं था, अच्छी बात है, नाइस। अभी ढेर सारे स्निकीज एंड इनविजिबिलिटी स्पेल। चलो भाई परफेक्ट। उसके बाद यहाँ पे स्निकीज फनल के लिए। अरे बुड्ढे कहाँ जा रहा है, PEKKA's डालने पड़ेंगे भाई साहब, मसला हो जाएगा। चलो एस भी जाएगा। ओके कोई भी हेड हंटर हम लोगों ने लिया ही नहीं है, स्केलेटन्स लिए हम लोगों ने यहाँ पे, जिससे कि ये जो सिंगल्स है ना, सिंगल्स डिस्ट्रैक्टेड रहे, क्योंकि भाई सिंगल 3-3 है एक छोड़ के। चलो बुड्ढे की एबिलिटी भी आ गई, धीरे धीरे अभी हील होते रहेंगे हीलर्स की वजह से। ओके वापिस एक स्केलेटन, जिससे कि रॉयल चैंपियन को हेल्प मिले। Nice going, very nice very nice. सारे PEKKA's वगैरह तो कोर में है कॉन्सेंट्रेटेड, ये हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात हो गई है। हमारे पास एक फ्रीज और एक रेज बचा हुआ है। कम ऑन, यहाँ पे आएगा वो फ्रीज, वेरी नाइस। चलो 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 चलो, आर्मी तो बहुत अच्छी कॉन्सेंट्रेटेड है भाई, PEKKA's भी अपना काम कर रहे हैं एक नंबर। चलो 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 चलो, वेरी नाइस, नाइस जॉब भाई, नेक्स्ट लेवल है भाई PEKKA's, नेक्स्ट लेवल। वॉल कैसे फोड़ रहे देखो, रूट राइडर भी हेल्प कर रहा है वॉल फोड़ने में। देखो भाई दो रूट राइडर लिए थे, जिसमें से एक रूट राइडर लास्ट तक जिंदा है और उसने वॉल फोड़ने में बड़ी हेल्प करी है। ले भाई कर लो बात, मजा ही आ गया दोस्तों। ये वाला बेस भी निपट चुका है यहाँ पे, आर्मी यहाँ पे भी काफी अच्छी खासी बात चुकी है। कितने PEKKA's यहाँ पे, 1 2 3 4 5, 5 PEKKA's दोस्तों यहाँ पे भी बात चुके हैं हमारे। वाह यार ये स्ट्रेटजी तो काम तो कर रही है भाई, पर मजा आ रहा है भाई ऐसी अलग अलग स्ट्रेटजी यूज करने में। इसी के साथ गाइज इस वॉर के अंदर के हमारे दोनों अटैक्स सेम आर्मी के साथ 8 PEKKA's के साथ हो चुके हैं। ले भाई देख लो, टोटल 8 PEKKA's थे, दिखने में तो 6 ही देखेंगे, 2 PEKKA's इनविजिबल थे। अभी एक काम करते हैं, एक और अटैक कर लेते हैं मास pekka के साथ ही। यहाँ पे भी देखो हम लोग क्या करेंगे ना, जैप करेंगे, 6 नहीं 7 + 1। ये देखो 1 2 3 4 5, ये पांचों चीजें मिल जाएगी। 7 + 1 अपने को यहाँ पे डालना है, तो ये पूरा एरिया अपने को मिल जाएगा। उसके बाद रेजड बुड्ढे के साथ यहाँ से वॉक करना है, जिससे कि बुड्ढे के साथ अपने को ये सब कुछ यहाँ से टेक डाउन कर लेना है। उसके बाद हमारी जो PEKKA's की आर्मी है डायरेक्ट यहाँ से टाउन हॉल के लिए घुसेगी दोस्तों, किंग और क्वीन के साथ। उसी के साथ जो सीज बैरक है वो हमारी यहाँ से आएगी सीज बैरक, रॉयल चैंपियन यहाँ से जाएगी, रॉयल चैंपियन यहाँ पे जाएगी और अपनी मेन आर्मी डायरेक्ट यहाँ पे टाउन हॉल कंपार्टमेंट में। और जो पीछे का डैमेज है वो तो हम लोगों ने ऑलरेडी डाउन किया होगा लाइटनिंग के साथ। तो ये हमारा प्लान रहने वाला है। ओके, 4 और 2 6 PEKKA's। ठीक है भाई, यहाँ पे ज़्यादा स्नीकी गॉब्लिन्स की जरूरत अपने को नहीं पड़ने वाली। Let's go, चलते हैं। हाँ, और अगर आप लोग गलती से लेवल 4 का सीज बैरक लेके जाओगे ना, मसला हो जाएगा भाई, क्योंकि एक ही pekka निकलेगा उसके अंदर से, पोपट हो जाएगा आपका। अभी यहाँ से अपने को टेक डाउन करना है, ये सब कुछ मिलेगा ना भाई। मिल गया गाइज, मजा ही आ गया दोस्तों, मस्त वैल्यू अपने को मिल चुकी है। ओके, फनल बनाएंगे यहाँ पे, आर्चर, नाइस जॉब। ओके, 2 रूट राइडर यहाँ पे भी लेके रखे, क्योंकि भाई ये हेल्प करेंगे टाउन हॉल तक जाने में, वॉल फोड़ने में। नॉर्मल वॉल ब्रेकर्स भी ले सकता था, पर सोचा चलो रूट राइडर से लेंगे, टैंक करने का भी काम कर लेंगे। ओके, एसबी आएगा, नाइस। पॉइजन सीसी ट्रुप्स पे। ओके, चलो चलो, बुड्ढे की एबिलिटी दे दी, थोड़ा जल्दी दे दी शायद, कोई ना। चलो रॉयल चैंपियन जाएगी भाई, स्केलेटन रॉयल चैंपियन के लिए ही डालना पड़ेगा मेरे को, लगता है पूरी आर्मी इधर ही मर जाएगी, स्टक सी हो गई है भाई आर्मी। कम ऑन, अबे यार पूरा टेस्ला फार्म निकल गया, क्या ही करेगी भाई मेरी रॉयल चैंपियन यहाँ पे। भाई रॉयल चैंपियन भी रेज लगा दिया मैंने। अभी टाउन हॉल तो चलो मिल चुका है, रॉयल चैंपियन होपफुली काम करे अपना अच्छे से। Okay, nice going भाई, रेज्ड बुढ़ा एक नंबर काम कर रहा है दोस्तों, मज़ा ही आ गया यार। चलो चलो चलो, बलून्स, चलो भाई 3 बलून बचा के रखे थे मैंने। ओके भाई साहब, हॉक पपेट मस्त काम कर रहा है रॉयल चैंपियन पे। यहाँ पे अभी हमारे पास PEKKA's कितने हैं, दो ही PEKKA's बचे, वो भी सीसी के 2 PEKKA's है, बाकी सारे PEKKA's हमारे मर चुके हैं। I think ये हो जाएगा ट्रिपल, निपट तो चुका है, बस टाइम फेल ना हो जाए। टाइम फेल खैर हो नहीं होगा क्योंकि क्वीन जिंदा है, वॉल फोड़ने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। रॉयल चैंपियन भी जिंदा है हमारी, और 2 PEKKA's जिंदा है, 3 हीरोज जिंदा है। चलो गाइज, ये वाला बेस भी निपट चुका है हमारा 8 PEKKA's के साथ। Let's go.
तो भाई निपट चुका ये वाला बेस हमारा 8 PEKKA's के साथ। आप लोगों को क्या लगता है कौन सा और ऐसा ट्रुप है जो pekka जितना पावरफुल है जिसको हम लोग टाउन हॉल 16 पे यूज कर सकते हैं? कमेंट करके बताओ, जरूर हम लोग उसको यूज करेंगे। तो बस आज के लिए तो फिलहाल इतना ही। सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन दबाना। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
ഇവിടൊരു ചാകരയും വേലകളിയും ഒത്തു വന്നപ്പോൾ ചിലരുടെ തോർത്തു കീറിപ്പോയ കാര്യം.